हेलो फ्रेंट्स मेरा नम दुर्गेश है और आज हम लेकर आएं आपके लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग एक वैपसाइट कैसे बना सकते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर देख रहे हैं आपे टेक्सॉफ्ट ऑफिसियल यह ज साइट जो है हमारे रेस्पॉंसिव है यह मुबाइल में बहुत बढ़ी है प्रॉपर ओपन होगी और यहां पर फॉर्म वगरा देख सकते हैं यह मैटेरियल से सके सारे कंपोनेंट्स हैं और यहां पर साइडने वगर देखेंगे यह सारी चीजह हम लोग बनाना सिखेंग और हम लोग मेटरलाइज CSS वेपसाइट की हैप लेंगे डॉकमेंटेशन को रीट करने के लिए और कंपोनेंट्स को यूज करने के लिए और फिर्ट्स हम लोग टेक्स एडिटर की रूप में यूज करने वाले हैं वीज्वल स्टूडियो कोड यहां पर यह बहुत ही बेस सब्सक्राइब करने सारी मैं आपको बता दूंगा स्बैक्साण करते हैं हम लोग यहां पे जब्रंटर बना लेते हैं यहां पे व्टोडरSका नाम देते हैं वैसे और हमें क्या करना इस फोल्डर में सारी सिच्चें उपन करनी है है क्या करूंगा कि मैं क्या करूंगा इस websiteาइट को ड्रेक करे के यहाँ पे विज्यू स्टूडियो के पास ली जाना है अपने जो क्या करेंगे जो ओपन करते हैं या इस आपक TV फोल्डर का ओप्षिन है और आप यहाँ पर डेक्सटोप पे अपना वैपसाइट वाला प्रइट करें तो यहां पर सालेट फ्लेट करें लिए तो यहां पर ओपन हो जाता है आझाल क्या करते हैं अध् WEB साइट पर कैसे ऊपन करना भूंगल जाहों के सर्च करें लाइस बस्कार दोगे तो यह वैपसाइट अपने आप अगर आप Google करते हो यहां पर इस तो यहां पर आपको यह website उपन होगी अब पहली विपसाइट उपन करोगे तो यही वाली website materialize CSS की उपन होगी यहां पर हम ओपन क्लिक करेंगे getting start पर और जैसे ही किप करोगे तो यहां पर आपको दो option मिलेंगे materialize CSS को अपने प्रोजेक्ट में यूज करने के सबसे पहला जो option मिलेगा वो आप इसको offline download कर सकते हो दूसरा option मिलेगा आप क्या कर सकते हो इसके link लगा सकते हो direct CDN जिससे कि आपको डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा बट हाँ अगर आप CDN यूज करोगे तो आपको net की जरुद पढ़ेगे अगर आप net disconnect कर दोगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी तो हम लोग यहां पर metalize CSS paid क्लिक करेंगे और यह मैसेज आ जागा thank you for downloading और आपका फॉल्डर में लेंगे जब हम metalize CSS वाले folder को प्रेंगे एक folder मेलेगा CSS का और एक folder मेला JS का इस दोनों folder को हम लोग copy कर लेंगे और हम लोग अपने फोल्डर में ले चलेंगे desktop पे तो हम यहां पे desktop ऊपन करेंगे अपना और desktop अपिन करेंगे और अपनी website वाले फोल्डर में यह दोनों फोल्डर कॉपी कर लेंगे पेस्ट कर लेंगे उसके बाद हम मेरे पास यहां पर कुछ प्तोस भी उनको फिम्हे करेंगे इसे में कॉपी कर देता हूं तो मेरे पास इमेजÁ नाम का एक फोलडर उसको भी मैं यहां पर लेता हूं तोṣ हम क्या करेंगे इसको कॉपी कर लेंगे और यहां पर पेस्ट कर लें तो मैं आपको दिखा दूंगा यहां पर इमेजस में कौन-कौन सी इमेजस हम लोग उसकरने वाले css में पहले देखेंगे यहां पर दो css है materialize css और materialize min.css तो यह है manifest version है इसको भी हम लोग उसकर सकते हैं दोन में से कोई भी उसकर करें कोई ने पढ़ता और js में भी दो है materialize.js और materialize.min.js उसके बाद हमने images यहां पर कुछ download करके रखेंगे इसमें कुछ images Photoshop की हुई है और कुछ images हमने draw किया है Adobe XD से तो आप इसको ले लिजेगा मैं इसका फोल्डर होगा उसको compress करके उसका link description box में दे दूँगा आप लोग उसको download कर लिजेगा तो जले friends अब हम लोग स्टार्ट करते हैं तो हम लोग जब Visual Studio Code open करेंगे तो यहां पर आप CSS फाइल भी देख पाऊगे और यहां पर images वाली सारी फाइले देख पाऊगे और JS वाली भी सारी फाइले देख तो हम लोग क्लिक करते हो किसी भी image पर तो इस right side में images open भी जाएं new file पर क्लिक करते हैं और यहां पर index.html तो यहां पर हमारा index file बिन जाएगे तो इसके लिए अगर आप यहां से problem होगी तो आप फोल्डर पर राइटी डारेक्ट यहां पर करिएगा new file पर कल दीजिएगा तो हम लोग क्या करेंगा सबसे पहले basic HTML लिखेंगे तो basic HTML लिखने लिख देंगे हमारा home page या हम लिख देंगे my website उसके बाद हम लोग यहां पर ऐसे ही टेस्ट करते हैं एक heading देंगे एस टू इस टेक्स आप लिए टेक्स आफ्ट इंडिया और हम लोग इसको open करेंगे तो हम लोग इसका output देखने के लिए मैं यूज करूंगा live server तो अगर आप लोग live server download करना चाते तो आप इस वाले option पर क्लिक करेंगे और यहां पर सर्च करेंगा live server internet आपके computer में चालो होना चाहिए और live server पर यहां पर इसको install करेंगे तो यहां पर राइट लिक करेंगा अपने page पर और यहां पर option आजाएगा open with live server आप क्लिक कर दिएगा जैस पर इस पेज़ पर और हम लोगो output दिखेगा इस पेज़ तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं सबसे पहला ही step हम लोग materialize CSS को यहां पर लगाते हैं तो हम आएंगे head section में और यहां पर लगाएंगे CSS तो हम लिखेंगे link enter कर देंगे और जैसा enter करेंगे तो यहां पर अपने भी लगानी पड़ेगी तो हम लोगाएंगे body के नीचे यहां पर और यहां लिखेंगे script script और script colon src पर क्लिक करेंगे और यहां लिखेंगे js enter materialize.min.js उसके बाद हम लोग क्या करेंगे इस css के अंदर एक और हम फाइल बनाएंगे style.css जिसे हमें अगर कुछ css लिखना होगा तो वह css हम यहां लिख देंगे और css को link कर देंगे अपने इस index file में तोँ addcin kya link और link में link लिखेंगे css css style.css तो मैं इस बाद देखा देता हूँ कि हमारा css execute हो रहा है चल रहा है चल रहा है लेकि नहीं चल रहा है तो हम लोग जाए पर हमारा बैग्राउंड रेट करके देख लेंगे से सच चल रहा है कि नहीं तो देखें यहाँ पर हमारा देखें मैंट्रलाइज भी लग गया क्योंकि आप देखें हैं लिए यहां पर हट गया से तो हमें अगर कोई से लगाना होगा तो style.css में लिखेंगे और अगर materialize का CSS यूज़ करना होगा तो हम लोग use कर लेंगे उस materialize की website पर जाकर documentation देख करें उसके बाद एक चीज़ फ्रेंड और हमको जरत प्रोड़ेगी jQuery तो हम लोग net पर जाएंगे Google पर जाएंगे तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ Google open कर लेता हूँ और यहां Google पर मैं टाइप करूँगा jQuery CDN यह वाली फाइल में download नहीं करने वाला हूँ मैं CDN यूज़ करने वाला हूँ तो मैं यहां पर यह official website है jQuery के तो यहां jQuery manifest version पर मैं क्लिक करूँगा और इस पूरी लिंक को copy करूँगा और यहां पर अपने इस में paste कर दूँगा तो हमारी jQuery यहां पर इंक्लूड हो गई हमारे प्रजेक्ट में आप हम jQuery को यूज कर सकते हैं तो अगर आपको आपको पता चल जाएगा और यह basically function है ready जब आपका document पूरा load हो जाएगा तब यह function चल जाएगा यह क्या करेगा इस callback function को call कर देगा function वाल तो यहां अगर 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 कोई message आग है testing इसका मतलब आपकी jQuery include हो गई तो देखे जैसे यहां पर जैसे मैंने refresh किया या क्यूंकि हम लोग लाइब server यूज कर रहे हैं तो refresh करने की जरूतर नहीं है जैसे आप यहां सेब करोगे आपके changes reflect हो जाएग तो यहां पर देखे message आगया अगर हम फिर से यहां पर save करते हैं तो यहां पर फिर से message आगए इसका मतलब हमारी jQuery include होगे अब मुझे कोई code लिखना होगा तो मैं jQuery का code इसी के अंदर लिखूँगा यहां पर यहां पर मैं लिख देता हूं jQuery और javascript जो jQuery यह जावस्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है तो फिर हम जावस्क्रिप्ट का code यहां पर भी कोई लिख सकते हैं चले फिर अब हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम काम करेंगे अपने नैब बार पर नैब बार पर अदब हम लोग बनाएंगे अपनी website का नैब बार यह वाला section सबसे पहले इसमें हम लोग का home होगा हब आउट होगा contact होगा और यहां पर टाइटल होगा तो हम लोग थोड़ा से documentation की अब लेंगे और search पर जाएंगे यहां पर टाइप करेंगे नैब बार और नैब बार.html पर क्लिक करेंगे और हम लोग सबसे पहला नैब बार देखिए इस तरीका का नैब बार करेंगे तो हम इस एक snippet को यहां पर हम copy करेंगे और आएंगे अपने सबसे पहले हम Techsoft वाले हटा देंगे और body के सबसे अपर पूर्शन में यहां पर हम टाइप करेंगे नैब बार बैसिकली हम comment लगा रहे हैं जिससे हमें कोई confusion ना हो रहा लिंग देंगे end of नैब बार और यहां पर हम वह अपना नैब बार वाला पूर्श कर देंगे और हम आएंगे अपने पेज़ पर रीफ्रेस करेंगे देखेंगे तो हमारा इस तरह का कुछ नइब बार आ गया यह भी exact वही नइब बार है जो हम लोग यहां पर यूज कर रहे थे तो हम लोग थोड़ा स या class container class container इससे होगा कि जो इसके अंदर टेक्सट हम लुग लिखेंगे वो थोड़ा सा जो इसके पर दो तो खर में रहे जो यहां पर थोड़ा साउं कुछ गड़ँड हो गया तो हम लोग क्या सहीब कर देखें जो आप टेक्स लिखेंगे अगर container के अंदर रखते हो तो क्या होगा कि यह जो इधर से distance है यह थोड़ा सा इधर से distance आ जाएगा थोड़ा सा इधर distance अगर आप यह container हटा देतो तो आप देखोगे कि यह distance बढ़ जाए तो हम दोनों तरफ से basically हम x-axis पे इधर से भी distance देना चाहे रहे थे 15% का और इधर से 15% का तो यह 70% का distance ले रहा है और यह 15% इधर 15% तो जब भी हमें यहाँ पे कुछ करना होगा जैसे मालो हमें इतना portion चाहिए सिर्फ इतना portion तो हम लोग क्या करेंगे इस पूरे content को container नाम के container में रख देंगे तो होगे क्या वो full width नहीं लेगा वो क्या करेंगा इतनी width लेगा थोड़ा सा इधर से जगे छोड़ देगा थोड़ा सा इधर से जगे छोड़ देगा इसलिए मैंने यहाँ पे container किया था उसके बाद हम logo change कर देते हैं लोगो पे लिख देते हैं textsoft official तो देखेंगे textsoft official और यहाँ पे हम home about contact us लिख देते हैं यहाँ पर हम लिख देंगे home about और यहाँ पर देंगे हम लोग contact us contact us save करेंगे हमारा काम हो गया उसके बाद अगर आपको icon लगाना है तो हम लोग अपने documentation पर जाएंगे और यहाँ टाइप करेंगे icon और हम लोग icon वाले page को open करेंगे और यहाँ पर आपको एक link काई होगी icon यूज करने के लिए तो हम लोग जाएंगे और अपने head section में इसको पेश करेंगे उसके बाद हम लोग यहाँ पर आएंगे home के बगल में और यहाँ पर लाएंगे i tag i tag और i tag में हम लोग क्लास लगाएंगे class material यह material icons और left और यहाँ पर हम लेखेंगे home तो आप देख पाएंगे यहाँ पर परफेक्ट हमारा यहाँ पर home का आप class लगाई है material icons और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे अपना जो आइकन कॉपी किया था हो पेस्ट करेंगे और यहाँ एक और क्लास लगा देंगे लिखेंगे call underscore end जैसे हम refresh करेंगे देखेंगे हमारे आइकर रेडी है अब हम लोग क्या करते हैं तो कलर चूज करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हम लोग अपने ने ऌते हैं पर नहीं कितना के लिए अंब क्लास लाएंगे जाता है तो हम लोग या करेंगे हैं यहां हम ने रेड उस किया यहां पर हम लोग लाएंगे तो हम लोग उसकर रहेंगे एक्जा कलर कोड यह हम लोग का सॉफ्वियर है अगर आप भी डाउनलोड करना चाहते हो तो यहां पर वेबसाइट पर जा सकते हो इसको यूज करने के लिए तो यह डेक्स्टॉप अप्लिकेश सिता कि स्वाले का छूज करूंगो तो बेसिकली हम लोग कर लेंगे इस कलर को बट्राइकर तो यहां पर रावंगा रुसको और तो हम लोग ठोड़ा सा डिपरेंट पहले वाला चैसद तो हमने उसको करता और हम लाखे अपने इसी में पेस्ट कर देते हैं तो यह कलर हमारा था पहले वाला कलर अगर हम लोग अपना आउटपुट देखेंगे तो आउटपुट दिख जाएगा जिक्ति वही कलर था तो कोई लेकिन हम लोग को साइड बार भी चाहिए होगा हम चाहते हैं कि छोटी वाली स्क्रीन पर ऐसे उपन करें तो हम लोग चलिए उसको भी करते हैं यहां पर आते हैं हम लोग और यहां पर टाइब करेंग साइड नयव इसको साइड नयव बोलते हैं तो बिसकल यह साइड नयव हम लोग ऐसे लगाना चाहते हैं यह जैसे भॉस्त वलब करें एक overall और और नव वाले आप टैग को छोड़ देगा क्योंकि नव टैग हम अलड़ी इस टैग को आप छोड़ देगा मत कॉपी करेगा क्योंकि यह नव हम लोग अपनी नव के नीचे रख देंगे साइडनेब के नीचे रख देंगे तो साइडनेब हमारा यह हम लोग अपने नव के नीचे रख देंगे नॉट साइडनेब दिखेगी यह वाली बटन इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर हमारा देखे बार ओपन हो रहा है अब हम लोग क्या करते हैं इस बटन को यह जो बटन है वो बेसिकली यह वाली बटन है यह वाली बटन तो इस बटन को मैं यहां से कट करूँगा और अपने नैप में ले चलूँगा Techsoft के ऊपर जैसा हैं इसको Techsoft के ऊपर ले जाएंगे देखेंगे यह बटन गयाव हो जाएगी अब वो बटन छोटी स्क्रीन पे दिखेगी यह रही और जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे सस्क्रीन पे जाओगे थो एपने आप बटन हाइड हो जाएगी और चोटी स्क्रीन पे जाओगे तो अपने आप से बटन सो हो जाएगी तो यहीं हम चाते भी हे तहब हम थोड़ा सा अपने नयप बार---- को सही कर लेते हैं तो साइट भार इसको बहुत Champions तो हम अपने स्थोडे से sidebar को sidebar को सभी कर ले यह होता बार और यह 100 साइड वार को सही कर लेते हैं side को सही करने के लिए हम आयेंगे यहांगे और हम लोग यह है हमारा बैक्ग्राउंड तो बैक्ग्राउंड यूज करने के लिए मैं यहां पर उसका ओढ़ा भी जी कि वी जी एमेजिस फोल्डर से मैं एक इमेज उस करूंगा वी जी वन डॉस जी बार में अब हम देख लेते हैं वी जी वन में क्या यह वाली फोटो है तो हम लोग वी जी वन i. जी उस्किया तो हमारी एमेल में भी अपना लिख देँगे आप लोग अपना लिख देगे स्थ p.m. अपनी एमेल लिख देँगे उस पाद friends हम लोग यह जो है प्रसाइल पिक्चर तो हम लोग यहाँ पर भी अपनी प्रसाइल पिक्चर लेंगे image वाले folder से मैं उठाऊंगा dp1 और हम लोग आएंगे और अपनी website को refresh करेंगे और देखेंगे यहाँ पे तो perfect हमारा देखें यहाँ पे profile आ गई, name आ गया, email आ गया perfect अब हम लोग इस links को भी देख लेते हैं तो अगर हमें links यह हमारी basically lili है link है, तो हम लोग यहाँ पे अगर लिख देंगे home, तो phone पे home दिख जाएगा उसके बाद हम लोग अगर home में home का इकन देना है तो आप यहाँ लिख दीजिए तो हम देख सकते हैं, output home का इकन आ गया और anchor tag कहीं miss हो गया, पर यहाँ पे यहाँ तो आप देखें, यहाँ पे home आ गया होगा उसके बाद और भी option देना है, जैसे यहाँ पे देना है, website website और यहाँ पे आप cloud दे सकते हो, cloud means बादल टाइप का आइकन होगा देख लेते हैं, इसी तरह आप आइकन बहुत सारे options बढ़ा सकते हो यहाँ पे लिख दो, और यहाँ पे लिख दो, contact us, contact us, और यहाँ पे call underscore end का option देदो तो आप देख पाओगे कि यहाँ पे एक और option आगे, इसी तरह आप बहुत सारे options को बढ़ा सकते हो और यहाँ पे भी कुछ लिख सकते हो, यह बिसकले second link है, तो अगर आप चाहँ तो इसको हटा दोगी कि मुझे तो नहीं चाहिए था, तो मैंने हटा दिया था, अब यहाँ पे social, तो यह जो header है, sub header इसको मैं change कर दूँँगा, social links, links, social links, और हम सबसे पहले जो social link देएंगे Instagram, Instagram, उसके बाद हम लोग ले लेंगे, LinkedIn, इसी तरह मैं बहुत सारे links ले सकता हूँ, LinkedIn, LinkedIn, और यहाँ पे हम देख पाएंगे, कि हमारी सारी social sites की भी link ready है, अगर चाहते हैं तो हम लोग आइकन दे सकते हैं, जैसे मैं उपर दिया, बढ़ अभी मैं कुछ करने वाला हैं, नेक मैं क्लिक करूंगा, यह राइट से उपन हो, तो हम लोग क्या करेंगे, सब से नीचे आ जाएंगे, और यहाँ पर साइड ने में, एक JavaScript का object देंगे, जिसमें होगा क्या, एच नाम की प्रापर्टी होगी, और इसकी value मैं उठा के राइट कर दो, इतना काम करने से आपका न परलिक्स, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने साइड ने, अपने documentation पर जाएंगे, और यहाँ पर हम टाइप करेंगे, परलिक्स, परलिक्स आ जाएगी, तो और अगर आपको डेमो देखना है, तो आप यहाँ देख सकते हो, बेसकली हम लोग यह पैरलिक्स effect यूज करना चा यहाँ लोग यूज करने वाले हैं, तो चलिए यूज करते हैं पहले से यहाँ पर आपको चाहिए यह स्टेमल तो हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और आएंगे, अपने बार के बाद यहाँ पर लिख देंगे section 1 comment में और हम लिख देंगे end of section, end of section, end of section 1, ठीक है और यहा तो हम लोग अब क्या करेंगे यहाँ पे हम लोग इस parallax को इनसलाइस करेंगे, parallax को इनसलाइस करने के लिए हमें code चाहिए यह code तो हम लोग अपने document.ready में जाएंगे और इसको हम क्या करेंगे, copy करेंगे और document.ready में, side nap के नीचे paste कर देंगे और अब यह तक आउटपुट देखेंगे तो कुछ नहीं डिखाए क्योंकि हम ने इमेज नहीं स्पेसिफाइ किया तो हम लोग यहां पर इमेज स्पेसिफाइ कर देते हैं तो इमेज हमारी रखें इमेज वाले फोल्डर में और मैं उसकरूंगा बीजी टू एक बार बीजी एक कंटेनर रख देजे तो मैं आप एक सेक्षन बना रहा हूं और इस पूरे अपने परले स्पेस्टों में रख देहा हूं और इस कि हाइट थोड़ा इन्क्रीज कर देता हूँ हाइट लग सबस्पर सेब करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर इस वाले सेक्षन की हाइट हो गई अब यह स्क्रॉल हो सकता है तो जैसे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे इमेज को यह होता है तो यहाँ पर हमारा पास एक और फोटो दूसरी बीजी फोर है इसमें थोड़ा सा हलका सा मैंने ओपेसेटी दे दी है इसको एडिट करके तो एक बार मैं उसकरता हूं पीजी फोर देखता हूं क्या यह बेस्ट लगता है बीजी फोर यहां पर कर दिए और आप देखें यहां पर बीजी फोर देगा आपको जो सुटेबल लगे वह उसकर और मैं क्या करूंगा यहां पर अब हम लिखने कोसिस करते हैं यहां पर अपना सब्टाइल और बटन बनाने कोसिस करते हैं तो चले स्टार्ट करते हैं यहां पर हम लोग आएंगे अपने इस पिक के नीचे और यहां पर टाइप करेंगे डिव और बनाएंगे कंटेनर क्य यहां पर वाइड करना है करना है हम क्लास करेंगे कलास वाइट करने के लिए हुड सरी लिए सक्रूलिः से लिखना पड़ेगा तो हम चाहते हैं कि हम bootstrap की जो helper classes हैं वो यूज़ कर सकते हैं जिसको पता है कि bootstrap में margin top margin bottom padding bottom padding top इस तरह की बहुत सारी classes दे दी गई तो इसको मैं use करूंगा या अगर आप चाहते हो तो style के मोटर्णख जिसे आप यहां पर मारंजिन देना है तो है इसे आप इस टाइल भू और यहां प सिया चौर्ण बाधित को सकते में अभगव मारम कोरें जाएगा और ताहिन।म आपको एक लुट्स हाइए बूट्स ठैप की यहां पिक्ला संदिग्स है को तो हम लोग चलेंगे यहां पर गूगल पर और यहां पर एक लिंक है मैं आप लोग को लिंक description box में दे दूँगा यह रिशब करके किसी की github repository का link है और यहां पर इस यहां पर हमें मिल जाएगे बूट स्टैप की helper classes जैसे यहां पर float right, float left, text right, text sender बहुत सारी classes हमें CSS से उस फाइल तो आप क्या करें यहां पर clone download पर जाएए इस जिप को download कर लिए जैसे जिप को आप download कर लेंगे तो आपके computer में यहां पर यह folder download जाएगा और इसको आप extract कर लिएगा जब आप extract करोगे तो यहां पर आपको डिस नाम का folder मिलेगा और इस folder से आप copy कर लिए bootstrap 4 को bootstrap4 utilities.min.css और अपने folder में चलिए और अपने folder में desktop पर आपका folder था desktop पर website नाम से folder था तो website और अपने CSS में इसको जाके paste कर दिए और हम link कर लेते हैं इस CSS को अपने index.smail में यहां पर link करना बहुत इजी है यहां पर आएंगे और type करेंगे link और यहां पर type कर देंगे CSS के अंदर bootstrap utility अब आपको करना क्या होगा अगर आपने इतना pi 45 तो जादी margin लगाना तो five later अगर आप देखोगे तो यहां पर हलकीसी मारजन मिल जाएगी top से देख रहे हैं और अगर आपको थोड़ा कम चाहिए margin तो आप क्या कर सकते हो margin margin 1 कर सकते हूँ 2 कर सकते हूँ यह आपकी मर्जी है 2 करेंगे हलका सा कम हो गया यहाँ पर तो इसी तरह हम 5 रखेंगे इसी तरह margin top है margin left use कर सकते right use कर सकते bottom use कर सकते बहुत सारी उसकर सकते अब हम लोग यहाँ पर लगाएंगे paragraph और यह लिखेंगे hey, hey friends subscribe to my YouTube channel for latest update hey friends subscribe to my YouTube for latest update अब अगर output देखेंगे तो यहाँ पर भी छोटा text है left side में आ रहा है तो इस पर भी कुछ classes हम लोग लगाएंगे यहाँ लगाएंगे हम लोग class और सबसे पहला इसको white करेंगे तो text white text और center बनाने के लिए हम लोग आएंगे center line और थोड़ा सा बढ़ा करने के लिए हमारे पास एक class मिल जाती है flow text और हम आके refresh करेंगे तो देखेंगे पर्फेक्ट अब हमें यहाँ पर एक बटन लगानी है तो simple बटन बनाने के लिए मट्रलाइस CSS में हम यूज करेंगे बटन और बटन में लिख देंगे subscribe जिससे कि आप लोग subscribe कर पाओ और अभी तक आप लोग ने सब्सक्राइब ने किया तो इसी तरह वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करिए हम class लगा देंगे बड़ी करनी है तो आप btn-lg यूज कर सकते हैं btn-lg देखते हैं एक बटन अच्छा btn-large उसकरते हैं लाज से होगा हाँ देखे बटन थोड़ा सा लाज हो गई तो यहां पर हमारा पहला section तो perfect ready है और हम इसको स्क्रॉल करेंगे तो हमें यहां में parallax effect भी दिखेगा है थोड़ा सा में margin टॉप और देता हूं container में margin टॉप देते हैं हलका सा mt5 तो हलका सा नीचे आ गया और पैडिंग भी दे देते हैं पैडिंग टॉप 5 तो देखें हलका सा और नीचे आ गया perfect और अगर हम लोग small screen पे open करेंगे तो एकदम perfect देखेगा हमें चले अब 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 दोग अपना दूसरा section बनाते हैं और दूसरा section था हमारा learn with me वाला जिसमें हमें यहां पर यहाँ पर यहां पर देना है यांतारी करते हैं लोग यहां पर हम लोग सबसे पहले यहां पर लिखेंगे heading तो हम लोग क्या करते हैं एक section बना लेते हैं नया section 2 section 2 और comment कर देंगे और यहां लिख देंगे end of section 2 जिससे कि हमारे कोई confusion आओ end of section 2 और हम लोग यहां पर section बनाने के लिए एक टैग उसकरेंगे section 2 और फिर हम एक container राएंगे तो डिफ अगर आप visual studio बना सकते हो और यहां पर हैडिंग देजिए यहां पर लिख दिए लर्न विद मी और अगर आप रीफ्रेस्ट करते हो तो आपको अउट्पुट दिख जाएगा तो हाइट कुछ ज्यादा बड़ी हो गई यहां पर शायद इस हाइट को हटा देते हैं हम देख पाएंगे हमारा उट्पुट लर्न विद भी इसको center पर कर देते हैं तो परफेक्ट center पर करने के लिए आप इस पर लगाना होगा class center align जैसे आप पर होगे center पर आप में तीन कॉलम्स बनाने इसके अंदर तो कॉलम्स कॉलम्स बनाने के लिए होगा क्या मैं यहां पर एक और क्लास उस करोंगा एक container बनाऊंगा जिसका class रखोंगा रो और फिंस यह रो बन गए यह चीज़ बहुत इंपोर्टेंट है पूर स्टैप में भी और इस रो में हमें 12 में 12 मिलें देखो 123456789 11 12 मिलिए देखिए यह एक रो है इसके अंदर 12 जैसे इसमें लिखा हुआ है इसमें लिखा हुआ इससी तरह 12 गृट्स हम लोग यूज कर सकते हैं अगर हमें 6 6 जाहिए जैसे हमें दो कॉलम्स बनाने तो चेशी कर बनाना तो हमें call s6 small screen पे 6 medium भी और large पे भी उसके बाद हम लोग क्या करेंगे एक और बनानी है तो हम लोग इसका एक duplicate बना सकते हैं और इसका भी हम लोग एक duplicate बना सकते हैं तो हम 3 बसके लिए 3 columns बना रहे हैं तो अब perfect है और हम क्या करेंगे इस column में according लगाएंगे हम लिखेंगे services container जिससे कि हम लोग style थोड़ा सा कर पाएं बाहर से अभी हम लोग style लगाएंगे और यहां पर मैं लगाऊँगा h3 और h3 में लगा जावा tutorial अगर हम लोग refresh करते हैं अपने page को तो यहां पर देखते हैं क्या output मिलता है तो हम लोग अपना page open करते हैं आप जावा tutorial है अभी दिख नहीं रही बट अभी आपको दिखेगी तीनो columns दिखेंगे इसे तरह हम इसके नीचे पी लगाते हैं और कुछ paragraph लिख देते हैं Learn Java with me in easy easy manner full stop लगा देते हैं और हम लोग refresh करते हैं देखते हैं आगया अगर आपको बटन भी लगानी है तो आपके अगर यह सी के नीचे बटन भी लगा दिए बटन और लिख दिए लर्ण और बटन पर कुछ टैक सी उसका लेजिए लोग बटन और बीजी डैश के प्राइमरी सेव कर दीजे और प्राइमरी की स्पैलिंग थोड़ा सा सही करते हैं प्राइमरी तो यहां पर अप सेंटर पर लाने के लिए हम लोग अपने सर्विस वाले पर लगा देंगे माहिए सेंटर अलाइम् है काट करेंगे तो यी बन गया हमारा उसके बाद हम लोग क्या अगरते हैं इसी परकपी कर लें आच्ळा एक हम लोग यहां पर हम लोग यहां करते हैं यहां पर आईकन में लगा देते हैं तो हम यह exactly वैसा ही लगाएंगे आई लिखेंगे और आई में हमें लगाना है सब्सक्राइब का इकन और आइकन लगाने के लिए हम लोग क्लास यूज करेंगे material आइकन आइकन और रिफ्रेस्ट करेंगे देखेंगे एक बार फिर से ट्राइब करते हैं लोग कुछ गलत हो रहा है हम लोग चलते हैं और आइकन टाइप करते हैं और आईकन और हमें यहां में क्या करूंगा मुझे मिल जाएगा है कोड मैं इसको कॉपी करूंगा और अपने देखोंगा आप रिफ्रेस करके यहां में प्लस का मिल जाएगा तो अब लोग क्या करेंगे अभी java tutorial के लिए आप कोई भी दूसरा icon यूज कर लिए यहाँ पे चलिए और हम यूज कर लिए यह अपने मर्जे से कोई भी icon यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा icon मिल जाएगा अब लोग क्या करते हैं जस्त यह चीज़ कॉपी करते हो दूसरे कॉलम में इसको पेस्ट कर लेते हैं और जहाँ जावा टुट्रियल है वहाँ python टुट्रियल कर देंगे पाइफन टुटोरियल और नेक्स्ट इसको भी हम पेस्ट कर देंगे और जहां जावाट था वहां Android यह डिजाइन कर देंगे Android टुटोरियल और यहां लिख देंगे Learn Android with me और यहां कर देंगे Learn Python with me परफेक्ट अब अगर हम आउटपूट देखेंगे तो यहां थोड़ा सा गड़ड़ वाकुछ देखते हैं क्या है तो हम लोग क्या करते हैं कि यहां पर देखेंगे 6 6 अभी मैंने बताया था कि 2 कॉलम बनाने तो 6 6 और अगर हमें एक रो के अंदर 3 कॉलम बनाने तो हमें यह 6 के दिखा 4 करना पड़ेगा इसको भी 4 करना पड़ेगा तो जो टोटल चीजे होंगी 4 प्लस 4 आठ और प्लस 12 तो एक रो में 12 ग्रिड आ सकता है इसका मतलब 6 6 12 6 18 हो गया था तो नीचे आ जा रहा था ठीक है तो यह चीज आप सबको ध्यान रखनी है जब भी आप डिजाइन वरह करोगे थोड़ा सा मार्जन हम दे देते हैं ट्री का जिससे कि यह थोड़ा नीचे आ गया या आप 5 का मार्जन दे सकते हो लर्न विदमी आइकन को और python tutorial में हम लोग यह आइकन कर देंगे और इसी तरह हम लोग android tutorial में आइकन बदल देते हैं यह वाला आइकन लेते हैं android tutorial में तो आइकन चेंज हो जाएगा देख लेते हैं हम लोग फटर blossom आइकन चेंज होगी हम लोग क्या करते हैं यहां पे थोड़ा सा style style में हम लगाए font size font size 80 pixel तैसे refresh करेंगे तो कुछ चीजे गलत होगे important यूज कर लेते हैं important और my icon एक बार class check कर लेते हैं my icon my icon refresh करते हैं तेखें यहां पर font सब के बड़े होगे अब हम क्या करते हैं इसका color भी change कर सकते हैं यहां से तो आएंगे अपने style में और यहां पर color colon और color हम ले लेंगे अपना यह वाला color जो हम लोग ने background वे उसकिया था perfect save कर दिजिए और देखें color change हो गया अगर आपको ऐसे लिखना है तो ऐसे भी perfect लग रहा है कोई दिखकर ने बट अगर आपको यहां पर लगाएंगे border 0.5 pixel solid और color हम लोग वही लेंगे तो यहां पर देखें चारों तरफ से border आगया थोड़ा हम पैडिंग देते हैं पैडिंग पैडिंग में हम लेंगे 20 पिक्सल तो यहां पर देखें चारों तरफ से border आगया परफेक्ट लग रहा है कोई दिखकर नहीं अगर आप पैडिंग और दे दो तो और भी परफेक्ट मिझे लगता लगेगा देख पाएंगे परफेक्ट है अब हम चाहते हैं कि जैसे हम इस पर होबर करें पहले इसका तो यहां चाहते हैं परले यहां जाएंगे तो इसका color black हो जाए तो हम लगाएंगे सीड़ो लेक्ट परफेक्ट आप इस पे ले जाओगे तो बैक्ग्राउंड चेंज हो जाएगा इसका आप ऐसे भी रिखते हो बट अगर आप चाहते हो कि यह जो चेंज हो रहा है वो चेंज होने में थोड़ा सा टाइम ले 200 मेली सिकंड ये टाइम ले जिसे थोड़ा एनिमेशन दे सको आप लोग तो आप आजएगे यहां पर यहां टाइप करेगा ट्रांजिशन और यहां पर टाइप करेगा कितना मेली सिकंड चाहिए 200 आइप यहां से बॉड़्ड रेडियस जाएंगे तो इसका बॉर्डर रेडियस भी चैंज हो जाए पर्फेक्ट अब लोग तीसरे से सक्षिन पर काम करेंगे तीसरे स्क्षिन था अब आउट में एक बार आपको दिखा देता हूं तीसरे स्क्षिन था हमारा यह वाला स्क इस section में हमें कुछ नहीं करना है simply एक banner लगाना है फोटो लगानी पीछ और यहां पे कुछ लिखना है और यहां पे कुछ टेक्स लिखना है यहां फिर यह बनाएंगे फिर यह बनाएंगे फुटर बनाएंगे चले बनाते हैं तीसरा section यह हमारा complete हो गया और आप अपने सापसे इसको adjust कर लिजेगा अगर spelling हो गलत होगी तो उसको देख लिजेगा एक बार कैसे करना है चले हम लोगं तीसरे section गाम करेंगे तो हम यहां पर आएंगे अपनी estmuil में और हम section 2 के बाः जाएंगे तीसरे description में लिखाएंगे section 3 और comment लगा देंगे उसके बाद हम लोग यहां लिख देंगे end of section 3 हम क्या करेंगे हैं ओन कि चलेएंगे करेंगे container और पहले टेक्स लिख लेते हैं हम यहां पर यूज करेंगे अगर आप ऐसा करोगे तो आप की दिखेंगे अगया उसके बाद मैं क्या करता हूं थोड़ा सा यहां पर क्लास लगा के मार्जन टॉप देता हूं जिससे हलका सा नीचे आजाए नीचे आजाएगा इस पर मार्जन देते हैं मार्जन टॉप और यह हलका सा नीचे आजाएगा उसके बाद हम क्या करते हैं इसको सेंटर पर करते हैं तो हम लगाएंगे क्लास सेंटर एलाइं पर्फेक्ट सेंटर पर आगया उसके बाद हम कुछ लिख देते हैं यहां पर पी लगाके पी लगाके हम टेक्स लिख देंगे यहां पर पी के फ्रासा बड़ा करते हैं तो इसको लाने के लिए कि सब करने के लिए हम लगाएंगे class लगाएंगे white text text आपका white हो जाएगा center align से आपका text center पर चला जाएगा और flow text से आपका text थोड़ा बड़ा हो जाएगा friends तो यहाँ पर text white हो गया text तो अभी थोड़ी दे बाद हम इसको वाइट करेंगे अभी आप ब्लाकी रहने जिससे पता तो चले कि उसके बाद हम एक और प्रग्राफ लाएंगे और उस प्रग्राफ में हम लोग दूसरा टेक्स लिखेंगे लिखने को सिस करेंगे तो प्रग्राफ लगाना बहुत ही जिए आप पी टैग लगाई है और यहाँ पर एक और टैग लिख जिए इफ वांट तो नो मोर अबाउट भी दिन चेक माइं इंस्टा इंस्टा ग्राम और फेस्बुक पेज अगर आप देखते हो तो अभी भी इसमें भी वैसा ही तो जो क्लासे समने उपर लगाई थी वही क्लासे समें इसमें नीचे भी लगा देते हैं सेंटर लाइंग जिससे की आपका टेक्स सेंटर पर जाएगा और फ्लू टेक्स्ट जो आपका टेक्स है वह थोड़ा असका फॉंट तोगहरा परफेक्ट अब हम एक बटन लगा जाते नीचे तो बटन लगाने के लिए पर आप क्या करिए बटन टैक का इस्तेमाल करिए और यहां पर लिख दीजिये लूगों जै बने पर इस बटन को हम बीच मे लाते हैं बीच में लाने के लिए गांटेनर जो हमने बनाया था इस कंटेनर के हम लोग आगने के टेक्स्ट सेंटर तो आपके बटन एक बीच में आगगे आप लोग बैक्ग्राउंड लगाते हैं तो बैक्राउंड लगाने के लिए मैं फोटो यूज़ करूंगा बीजी परफेक्ट और हम लोग यहां बैक्ग्राउंड लगाने के लिए सेक्शन पर बैक्राउंड लगाते हैं और यूज़ करेंगे स्टाइल और यहां करेंगे बैक्ग्राउंड यूर्ल और लिखेंगे इमेज श्लैश बीजी 3.jpg और रिफेस करेंगे देखेंगे यहां बैक्ग्राउंड आ जाएगा और थोड़ा सा हम इसको अर्जस्ट करने को सब्सक्रते हैं तो हम लोग क्या करेंगे इस पर हम लोग पैडिंग देनी को सब्सक्राइब पैडिंग 5 थोड़ा सा पैडिंग देख जाय पूरी ठीक है उसके बाद हम लोग करेंगे बैक्ग्राउंड आटाच्मेंट जिससे की हमारी फोटो फिक्स रहे है मुफ ना करें ग्राउंड अटाइच्मेंट फिक्स तो आप देख वागे फोटो आपकी स्टिल वहाई उसी जगह पर रहेगी उसके बाद हम नोन तो क्या करेंगे टेक्स्ट जहां जहां ब्लैक था उसको वाइट कर देंगे तो मॉल्टिपल कर्सा समय यहां पर करन का फिर ऑल्टिक तो यह collapsible उसकाओ करना इब फोटी उसकाओ करनी करनी तो अब सारे वीजिया सेक्षन तो हम लोग क्या करेंगे एक नया सेक्षन में आ लेंगे यहां पर आएंगे और section में हम लोग लिखेंगे div, row लगाएंगे, और row में दो column बनाने हैं, तो मैं क्या करूँगा, एक row में दो column बनाने के लिए मैं लिखूँँगा call s666 के दो column बनाऊंगा, और यहां पर भी हम लिखेंगे div class call s6, दो column बनाऊंगे, इसमें हमें photo लगानी है, तो photo लगानी के लिए मैं क्या करूँगा, image, image में अपनी image दे दूँगा, जो हमारे image folder में dp1 नाम से save है, और class में मैं उस करूँगा responsive image, जिससे की responsive image, जिससे की हमारी, इसकी width और height 100% बनी रहे, तो एकदम perfect print आ गया है यहां पर, उसके बाद हम लोग थोड़ा section में margin दे देते हैं, उपर से, m top 5, आप देख पाऊगे m top 5, और एक काम और करते हैं, अपने row को wrap कर देते हैं, एक div से container, class container, जिससे की यह एकदम park महां से से left side से, तो हम लोग अपने row को ही रख देंगे, अपने container के अंदर, तो बीच में आएगा, इधर से थोड़ा चूट जाएगा, और इधर से थोड़ा चूट जाएगा, परफेक्ट, अगर आप small screen पे देखोगे, तो यह भी perfect देखेगा, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा क कुछ गलत हो गया, responsive image नहीं है, तो हम लोग try करते हैं, देखते हैं, यहाँ पर spelling side में stay होगे, responsive image, responsive image, और हम चोटा करने कुशिस करते हैं, तो, कुछ अभी भी गड़बड हो रहा है, चलिए अभी देखेंगे, क्या चीज़े पर गड़बड हो रहा है, तो हम लोग क्या कर स्मॉल करता हूँ, तो 12 प्रेट दिखेगा, पर्फेक्ट है, और medium screen पे क्या करते हैं, medium screen पे 6 और medium screen पे 6, तो medium screen पे 6 ग्रिड लेगा, पहला कॉलम दूसरा भी, तो 6 चे अगल बगल आएगा, left right में, और small screen पे यह पूरा 12 पे लेगा, तो उपर निच आएंगे, तो, उस ब हम लोग अपने दूसरे कॉलम में ले जाके, पेस्ट कर देंगे, और हम लोग को इनसलाइस करना पड़ेगा, तो, यहाँ पर यह code copy करेंगे, और हम लोग इसको इनसलाइस करने के लिए, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, और हम लोग आके अपने website को चेक करेंगे, यहाँ प simple अब तो हम लोग आते हैं थोड़ा सा इदर और फ़्स का था महाँ पर अबाउट मिदेते हैं और कि हैं और कि अब आउट ऑब अगा कि हम लोग है युज fifty क्लीघ ते सबहाँ करते हैं और पर अगर हमें किसी भी section को open रखना है तो हम लोग क्या करेंगे जैसे हमें first section को open चाहिए तो हम क्या करें क्लास लगा देंगे active li में class लगा दें एक्टिव तो by default यह वाला section अलड़ी open होगा देखें अब इसमें थोड़ा सा टेक्स्ट डाल देते हैं तो हम यही वाला क्लिक करें और हम लोग क्या करते हैं नीचे आते हैं अपने body में जहां यह चीज़ लेगे न लॉर्यम एप्सम हम लोग क्या करेंगे इसी span को हटाएंगे और अपना text यहां पे पेश्ट कर दें और हम body में भी लगा देंगे center में जिससे की text सारा सेंटर पर यह वाइट था तो इसको ब्लैक कर देते हमका तो हम लोग इसको सलट कर लेंगे यहां पे इसको सलट कर लेंगे और हम लोग इसको बीज़क करेंगे तो alt दबा के क्लिक करेगा multiple cursor के लिए तो है हमारा थीचि एक dönुक करते है इस फैन रगा हुआ था ने स्ञान तो हम लोग स्क्रम के अंदर ही लिखने कोशिütfen करते हैं को अधिविर्छ्रेश करते है यहां पे क해중 हो गया है तो हम लोग क्या करेंगे की कछ अगरबढ़ हो गया एक आपड़ाइब करते हैं देखते हैं कि अब्फ मीखें और ठीक है तो हमें लगता है कि यहाँ पर कुछ गड़बड हो गया देखते हैं फिर है को यह कोलेपसिबल बाडी इचे भी बैप इसको हटाई देते तो यह difference यह भाई है वेड़ी वेः लैजी धिकत क्या हो रही है अगर इसको कटा देतें तो देखतें घ्रवत है तो कुछ दिफ्ट होगा इसको चुन्त्र जेते आधाद में रॉप और एक सच Это लेकर बटन करेंगे यह लोग कन्टेनर को पर लेते हैं यहां पर बॉडी के और का सब्सक्राओं करेंगे नेथा परफेक्ट है हम लोग वाइट वाला हटा देते हैं तो हम लोग इस वालेा हटा देते हैं तो वाइट कलर भी हट जाएगा उसके बाद हम लोग H3 की जगा H4 यूज कर सकते हैं थोड़ा सा पॉंट को छोटा करने के लिए परफेक्ट तो यहां पर आप इसमें भी कुछ लिख सकते हैं इसमें कुछ लिख सकते हैं और हम लोग नेक्स सेक्शन पर काम करेंगे जो हमारा है फॉर्म फी लोग होगय हूं अपने मटेर्यल से उसके रिक्ट यहां से हम लाएंगे को और फुटर को हम लोग लाएंगे तो फुटर को यहां पर SplJ कर देंगे आपको करने हुआ उन्यगों कर दो दिए क्योंकि फुटर दवा चुगा है तो मुझे सबसे पहले अपना प्राइ इंडिया सेव करते हैं परफेक्ट उसके बाद यहां कुछ लिख सकते हैं लिंक्स को कहा रहा दे सकते हैं परफेक्ट अब हमें एक फॉर्म बनाना है नेक्स सेक्षन तो हम फुटर के उफर चलेंगे और इस सेक्षन के नीचे चलेंगे यहां पर लगाएंगे एक सेक्षन और हम करेंगे इसको कमेंट और हम लिख देंगे एंड और फीडबाक सेक्षन तो इसको भी हम लोग कमेंट कर देंगे और चलेंगे ऊपर और यहां पर हम लोग लेंगे एक कंटेनर डिफ कंटेनर तो आप इसे लिख सकते हो डारेक्ट डॉट कंटेनर और आप टै चाहते में हम युज करेंगे ध्यान से दिखेगा एक बनाइगे हम देंगे कॉल यह गी वो स्मॉल स्क्रीन पे 12 लेगी 12 लेगी मीडियम स्कीन पर सिक्स ग्रीड लेगी और हम लोग औप से उब्री वी चीज मिलेगी अभी आपको मैं दिखाता हूँ यहां पर कुछ लिखता हूँ पहले आप लिखता हूँ डिफ क्लास कार्ड कॉंटेंट इसमें एक हैडिंग लगाता हूँ एच फोर एच फोर में लिख देता हूँ फीड बैक रिफिस करते हैं तो देखे यहां यह है हमारा कार्ड चारो तरब से हलका शैडो है थोड़ा सा अबरर टाइप कर लग रहा है तो यह हमारा कार्ड अब इसके से हम बनान के फfend तो लो बना सकते हैं रोग चलेंगे इहां पर यह टाइप करेंगे टाइप कर सकते हो तो यहां इंपुट टेक्स्ट आ जाएगा यह हमें basically use करना है तो मैं use करने वाला हूँ जिसमें icon लगा हुआ अलड़ी यह तो इसको open use करने के लिए हम लोग क्या करेंगे इस चीज को copy करेंगे और हम लोग आएंगे अपने रों के अंदर simply paste कर देंगे और हम लोग आके देखेंगे अपने website को यहां पर पर्फिक्ट तो हम लोग के पास यहां पर आ गया एक यह एक यह और हम लोग क्या कर सकते हैं इस content को हम लोग इस row के बाहर बंद करेंगे तो हो गया क्या चारो तरुप से पर्फिक्ट आ जाएगी और यहां पर हम लोग अगर समझना चाहिए तो इसको समझ सकते हैं यह इसके लिए इन्पूट टाइप है यह टाइप टेक्स लिखा वाए वैलिडेल लिखा है अगर हमें फॉर्म समिट करना होगा इसको जावा बगएरा कि तुरू इसको निकालना लिख को क्या लना लंगा यहां यहां पर फिर से और यहां पर यहां पर यूस्करे टेक्स्ट एडिया यह थे स्टेक्स्ट एका को पॉपी कर लिए यहां पर यहां इसके नीचे इसको पेस्ट कर दीजे और आप अपनी वेबसाइट को रिफ्रेस्ट करें देखें यह 6 ग्रीड ही ले रहा है तो जहां क्या है एक बटन मारा देते हैं यहां पर संस्ट की और यहां पर लिखते हैं enter your message और यहां पर बतन बनाते हैं तो हम लोग क्या करेंगे इस रो के अंदर एक और और बनाएंगे या container आएंगे class container और यहां पर बनाएंगे button type submit या submit अभी छोड़ दिए जब form को submit करा नहीं तो यूज़ करेंगे दर भी form को submit नहीं कराएंगे यहां पर लिख देते हैं submit अभी मैं बता दूँगा form कैसे submit कराऊगे तो Class BPN और BG primary और इसको बटन को घर लिए सेंटर पर करने के लिए से प्रेंट में लगाऊंगा टेक्स्ट या吧 बतन तो प्रांट्री की स्पेलिंग में भी गलत होगई अब कंप्राम्री में आ ठीज सिस्वाघ्र section 2 था शायद पर हां section 2 था तो यहां पर section 2 में about वाला section यह था भाई section 2 यह वाला section तो यहां पर हम लोग column 4-4 जा है उसको मैं सही करने कोशिस करूंगा जो तीन section नायते column 4-4 के और 4 तो small screen पर मैं 12 कर दूंगा medium screen पर 4 कर दूंगा आपकी problem solve हो जाएगी perfect देखें आपकी website एकदम perfect नज़र आ रही यहां पर phone पर open करेंगे तो ऐसी open और computer पर open करेंगे तो ऐसी open होगी और हम लोग बना चुके हैं अपनी website इस वीडियो में बना चुके अपनी website और इस से बड़िया बड़िया website आप बना सकते हो और यहां पर मैंने single primary color का concept यूज किया है आप इस तरहिके से आप क्या कर सकते हो अपने primary color का theme चेंज कर सकते हो लेड़ा सपोज हमें theme कुछ दूसरा चाहिए लेड़ा सपोज हमें यह theme चाहिए greenish type का यह theme मैं copy करूँगा और अपने style में चलूँगा और यहां पर मैं क्या करूँगा इसको comment करूँगा और मैं लगाऊंगा background और अपना theme paste करूँगा और इस color को use करूँगा यहां पर इसको भी copy कर देते हैं यहां पर color की जगा मैं लाऊंगा यहां के color और border भी अगर आपको चाहिए तो आप border पर भी अपना color यूज करिए ना कि क्योंकि हम theme पूरा ही change करने वाले हैं जैसे इतना करेंगे तो friends यहां पर देख पाएंगे कि हमारी website का पूरा theme चेंज हो गया एक ही change में कुछ changes करने पर देखिए हमारे सब चीज का color change हो गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं यह यूज कर सकते concept color of primary themes को change करने के लिए तो friends अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को subscribe करिए और notification bell को दबाईए क्योंकि हम लोग ऐसी वीडियो लाने वाले हैं नेक्स वीडियो hopefully हम लोग लाएंगे bootstrap पे कि आप single video में bootstrap को यूज करके कैसे website को बना सकते हो thank you for watching this video friends bye bye